दोस्तों, इन दिनों mewat Me CM Flying टीम की छापेमारी की घटनाएं दिन पे दिन बढ़ती जा रही हैं। mewat में बड़े बड़े घोटालों को पकड़ने के लिए सीएम फ्लाइंग छापेमारी कर रही है और घोटालों में शामिल लोगों की धरपकड़ कर रही है। दोस्तों, मामला बैंसी गांव का है। mewat के बैंसी गांव में भी सीएम उड़नदस्ता रेवाड़ी की टीम ने छापेमारी कर दी है। यहां के पूर्व सरपंच ने कागजों में 40 लाख रुपए का मनरेगा के तहत काम दर्ज करवा रखा था। गांव के ही एक व्यक्ति सफ़ी मोहम्मद की शिकायत पर सीएम उड़नदस्ता रेवाड़ी की टीम ने गांव में छापेमारी की है और पूर्व सरपंच द्वारा किए गए 40 लाख के घोटाले की जांच शुरू कर दी है। गांव के ही एक शख्स सफ़ी मोहम्मद के अनुसार गांव के पूर्व सरपंच ने कागजों में 40 लाख का काम दर्ज करवा रखा है मनरेगा के तहत, जबकि गांव की धरातल पर वो काम हुआ ही नहीं है। सीएम फ्लाइंग टीम के इंस्पेक्टर सत्येंद्र सिंह ने बताया कि गांव के ही एक शख्स सफ़ी मोहम्मद ने शिकायत की है कि गांव में घोटाला हुआ है और 40 लाख रुपए का जो काम दिखाया गया है कागजों में, वो गांव की धरातल पर असल में हुआ ही नहीं है। इसीलिए सीएम उड़नदस्ता रेवाड़ी की टीम ने गांव में छापेमारी की है और गांव में जांच शुरू कर दी है। सतेंद्र के अनुसार इस जांच का रिजल्ट 10 दिन बाद आएगा, उसके बाद उस जांच के आधार पर कार्रवाई की जाएगी।